तो आप किस तरीके से गूगल एआई स्टूडियो का यूज़ कर कर three D racing game create कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा। सो गाइज, इस टाइप का three D racing game create करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं गूगल एआई स्टूडियो का। अगर आप अन्य एआई टूल का यूज़ करना चाहते हैं, जैसे कि आप डीपसीक हुआ, ChatGPT हुआ, ग्रोक हुआ, आप उनका भी यूज़ कर सकते हैं। सभी एआई टूल्स का मैंने यहाँ पर यूज़ किया था और बेस्ट रिजल्ट्स मुझे गूगल एआई स्टूडियो के ऊपर मिले। तो मैं इसी के ऊपर आपको 3D गेम बनाकर दिखाऊंगा। तो सबसे पहले आपको आना है गूगल एआई स्टूडियो के ऊपर और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसा आप गूगल एआई स्टूडियो के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर आना है, चैट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको मॉडल के ऊपर आना है, यहाँ पर आपको जेमिनी 2.5 प्रो इसको चूज़ कर लेना है। कोडिंग के लिए बेस्ट माना जाता है। इतना काम करने के बाद अब आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ से आपको इस प्रॉम्प्ट को कॉपी कर लेना है, जो कि आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। तो मेक श्योर आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, वहाँ से आपको यह प्रॉम्प्ट मिल जाएगा। और जितने भी एक्सपेरिमेंट्स मैं करूँगा और जितनी मैं वीडियोस बनाऊँगा, सभी के प्रॉम्प्ट्स आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। तो मेक श्योर आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लें। अब हम यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर रन इसके ऊपर क्लिक करेंगे एंड गूगल एआई स्टूडियो यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा और कुछ ही मिनटों में आपको यहाँ पर आपके कोड बनाकर दे देगा। तो गूगल एआई स्टूडियो ने यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर दिया है एंड यहाँ पर आपके कोड बनकर रेडी हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। मीन्स यहाँ पर मैंने थोड़े बहुत कोड खुद से बना रखे हैं, तो उन्हीं कोड्स को मैं यहाँ पर यूज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसी प्रॉम्प्ट के माध्यम से कोड पहले जनरेट कर लिया था। तो यहाँ से मैं इस कोड को कॉपी कर लूँगा। इसके बाद आपको सर्च के ऊपर आना है, नोटपैड इसको सर्च कर लेना है। यहाँ पर आपको कोड को कॉपी एंड पेस्ट करना है, फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है, सेव इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको car dot H T M L इस प्रकार से आपको यहाँ पर टाइप करना है, देन सेव इसके ऊपर क्लिक करना है, इसको मिनिमाइज कर लेना है। अब आपको डेस्कटॉप के ऊपर जाना है, यहाँ पर आपको आपका वेब पेज मिल जाएगा। अब आपको इसको ओपन कर लेना है और चेक करना है कि आपका गेम यहाँ पर कैसा दिखाई दे रहा है। तो हमारा इस प्रकार से गेम क्रिएट हुआ है, बिल्कुल बेसिक गेम क्रिएट हुआ है। अब इसको मैं यहाँ पर थोड़ा सा मॉडिफाई करूँगा और इसको रियलिस्टिक गेम में चेंज करूँगा। जैसे कि मुझे यहाँ पर बिल्डिंग को रियलिस्टिक बनाना पड़ेगा, बिल्डिंग के पास मुझे घास को ऐड करना पड़ेगा, ट्रीज़ वगैरह ऐड करना पड़ेगा और यहाँ पर मुझे कार को बिल्कुल थ्री डी मॉडल में चेंज करना पड़ेगा। सारे काम मुझे यहाँ पर करने हैं। ओके, सबको मैं स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर करने वाला हूँ। तो पहले मैं यहाँ पर घास, बिल्डिंग को रियलिस्टिक बनाऊंगा, घास ऐड करूँगा एंड साथ में मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर मैं ट्रीज़ वगैरह को भी ऐड करने वाला हूँ। तो उसके लिए मैं अगेन यहाँ पर जाने वाला हूँ और यहाँ पर मैं प्रॉम्प्ट टाइप कर दूंगा। जैसे कि मैं यहाँ पर लिख दूंगा बिल्डिंग को रियलिस्टिक बनाओ।
बिल्डिंग को रियलिस्टिक बनाओ, बिल्डिंग के पास ग्रास ऐड करो, पास ग्रास ऐड करो और ट्री ऐड करो, और ट्री ऐड करो। ठीक है, अब रन इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अगेन गूगल ए आई स्टूडियो यहाँ पर हमारी प्रॉम्प्ट को एनालाइज करेगा, इसको ढंग से समझेगा और उसी के अनुसार हमारे कोड्स के अंदर चेंजेस कर देगा। तो ऑलरेडी मैंने इस कमांड को दे रखा है, तो उसके कोड्स मैंने जनरेट कर लिए थे। यहाँ पर देखो, यहाँ पर मैंने कोड्स ऑलरेडी जनरेट कर रखे हैं, तो इसी कोड को मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पर आऊँगा एंड यहाँ से मैं इस कोड को कॉपी कर लूँगा। तो यहाँ पर बॉटम में मुझे इसका लिंक मिलेगा, ये रहा यहाँ पर। तो यहाँ से इसको मैं कॉपी कर लूँगा। अगेन नोटपैड के ऊपर आएंगे, यहाँ पर हम इसको इससे रिप्लेस कर देंगे, कंट्रोल एस इसके ऊपर क्लिक कर। अगेन यहाँ पर आने वाले हैं। ओके, पहले मैं इसको यहाँ पर ऑफ कर देता हूँ, पुराना वाला था। इसको मैं यहाँ पर अगेन रिफ्रेश कर दूंगा। देखो कितना रियलिस्टिक लुक यहाँ पर मिल चुका है। बिल्डिंग भी मॉडर्न लुक यहाँ पर दिखाई दे रही है, ट्रीज वगैरह भी ऐड हो चुकी हैं। घास के जगह इसने यहाँ पर क्या कर दिया है, मिट्टी वगैरह को ऐड कर दिया है। ओके, तो इतना काम इसने यहाँ पर कर दिया। अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, मुझे यहाँ पर जो मेरा कार है, एक ब्लॉक दिखाई दे रही है यहाँ पर, इसको मुझे एक रियलिस्टिक लुक देना है। तो मैं अगेन क्या करूँगा, गूगल ए आई स्टूडियो के ऊपर आऊँगा एंड यहाँ पर कमांड टाइप कर दूंगा थ्री डी ब्लॉक को, ब्लॉक को रियलिस्टिक कार से रिप्लेस करो। ठीक है, एंड कार का लुक ओडी जैसा होना चाहिए, लुक ओडी जैसा होना चाहिए। इस प्रकार से मैंने यहाँ पर कमांड दे दिया है। अब रन इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अगेन गूगल ए आई स्टूडियो यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा, प्रॉम्प्ट को एनालाइज करेगा, उसी के अनुसार ही आपको यहाँ पर रिजल्ट दे देगा। तो ऑलरेडी इसका कोड भी मैंने क्रिएट कर रखा है, तो मैं यहाँ पर जाऊँगा। ठीक है, तो यहाँ पर मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ अपनी कमांड एंड यहाँ पर इसने मुझे प्रॉम्प्ट बना कर दे दिया है, सॉरी यहाँ पर कोड्स बना कर दे दिए हैं। तो इस कोड को मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर ये वाला कोड है आई थिंक, ये वाला, ठीक है, ये रहा मेरा कोड। तो इसको मैं कॉपी करने वाला हूँ। ओके, तो मैं यहाँ पर जाऊँगा एंड यहाँ से मैं कंप्लीट कोड को कॉपी कर लूँगा। एक मिनट, ये रहा। तो यहाँ से मैं कोड को कॉपी कर लूँगा। अगेन यहाँ पर आऊँगा एंड यहाँ पर मैं इसको रिप्लेस कर दूंगा, कंट्रोल एस इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अगेन यहाँ पर आएंगे एंड चेक करेंगे क्या चेंजेस यहाँ पर हुए। देख सकते हैं यहाँ पर क्या सा चेंज हो चुका है। यहाँ पर मेरी कार ऐड हो चुकी है, कार थोड़ी उल्टी इसने ऐड कर दी है, जिसको मैं सीधा करवा लूँ, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, एंड यहाँ पर जो एनिमी की जो कार है, देख, देख रहे हैं आपको रेड रंग की एनिमी कार, ये अभी भी ब्लॉक है, इसको मैं कार में चेंज करवाऊंगा। ठीक है ना, इस प्रकार से मैंने यहाँ पर कर दिया। ओके, उसके अलावा मैंने कुछ अन्य कमांड्स भी यहाँ पर ऐड किए थे, जैसे कि इसके बाद मैंने यहाँ पर लिखा है एनिमी कार को ओडी जैसा लुक दो, तो उसके लिए इसने मुझे यहाँ पर कोड्स बना कर दिए हैं। और उसके बाद मैंने एक कमांड यहाँ पर और दिया था, मैंने यहाँ पर क्या लिखा था कि प्लीज़ मतलब ओके, तो दूसरा कमांड है मेरे यहाँ पर। एक कमांड मैंने यहाँ पर ये भी दिया था, कार को यहाँ पर सीधा करो, उल्टा लग रहा है सीधा करो, वो कमांड मैंने यहाँ पर दिया था, दिखाता हूँ मैं आपको।
ओके, कमांड मैंने ऑलरेडी यहाँ पर क्रिएट कर लिया है समय बचाने के लिए, नहीं तो समय बहुत ज़्यादा लग जाता है यहाँ पर। देखो यहाँ पर लिखा है गाड़ी मुझे उल्टी लग रही है, इसका फेस दूसरी तरफ करो। तो उसके लिए भी इसने मुझे यहाँ पर कोड्स बनाकर दे दिए हैं। देखो ये रहे कोड्स। अब इस कोड को मैं यहाँ पर चेक करूँगा, जिसके अंदर मैंने दो कमांड दे रखी है। ये तो गाड़ी को मैंने सीधा करवाया है और एनिमी कार को मैंने यहाँ पर एक प्रॉपर गाड़ी के रूप में चेंज करवाया है, है ना। तो पूरा मैंने यहाँ पर कमांड दिया हुआ है और ये मेरा फाइनल यहाँ पर कोड है। इस कोड को मैं यहाँ पर कॉपी कर लूँगा, कॉपी एंड पेस्ट करूँगा, कंट्रोल एस इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर मैं फाइनल अपना प्रोडक्ट चेक करूँगा कैसा मेरा यहाँ पर कंटेंट बना है, मैं कैसे यहाँ पर गेम बना है। जैसे तो गाड़ी का यहाँ पर फेस चेंज हो चुका है, एनिमी की गाड़ी भी चेक करनी है भाई कैसी गाड़ी इसने बनाई है। देखो कितने प्रॉपर तरीके से गाड़ी यहाँ पर मूव कर रही है ना। ओके, तो एनिमी की गाड़ी भी इसने यहाँ पर भाई प्रॉपर लुक दिया, उसको भी देख सकते हो, बिल्कुल प्रॉपर यहाँ पर मेरा गेम बन चुका है, है ना। पूरा थ्री डी लुक यहाँ पर आ रहा है, अच्छा गेम बन चुका है, स्कोर भी यहाँ पर बढ़ रहा है। तो यहाँ पर मैंने अपना कंप्लीट गेम रेडी कर लिया है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर अपना गेम क्रिएट कर लेना है। अब इसको कैसे होस्ट करना है, कैसे मोनेटाइज करना है, कैसे ऐप में चेंज करना है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ से इसको मैं पहले क्लोज कर देता हूँ। ओके, उसके बाद हम यहाँ पर आएंगे, जैसे यहाँ पर कार एंड कार, उसको आपको इंडेक्स के रूप में चेंज करना है। कार को आपको किस में चेंज करना है, इंडेक्स के रूप में। पहले मैं इसको यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ, पुराना वाला था मेरा ये, इसको मैं डिलीट कर दूंगा यहाँ पर एंड यहाँ से मैं इसको रिमूव कर दूंगा एंड यहाँ पर मैं इसका नाम क्या रख दूंगा, इंडेक्स। क्या नाम रख दूंगा इसका मैं, इंडेक्स, ठीक है। अब उसके बाद आपको क्या करना है, अगेन आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको क्या करना है, गिटहब इसके ऊपर आना है, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, प्लस इसके ऊपर क्लिक करना है, न्यू रेपोजिटरी इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, हम अपने गेम को होस्ट करेंगे, जिसको फाइनली हम किस में कर देंगे, अपनी ऐप में चेंज कर देंगे। तो पहले हमें यहाँ पर अपनी गेम को होस्ट करना है, तो मैं पहले रिपोजिटरी इसको क्रिएट करूँगा। यहाँ पर रिपोजिटरी का नेम डाल दूंगा, जैसे अपना नाम डाल देता हूँ मेरी गाड़ी, इस प्रकार से मैंने यहाँ पर इसका नेम डाल दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, क्रिएट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको यहाँ पर आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा अपलोडिंग एंड एग्जिस्टिंग फाइल का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। देन यहाँ पर आपको आना है चूज़ योर फाइल, इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको इंडेक्स इसको चूज़ करना है, ओपन कर देना है इसको यहाँ पर। जैसे ही आपकी फाइल यहाँ पर अपलोड हो जाएगी, उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, कमिट चेंजेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपकी फाइल यहाँ पर क्या हो जाएगी, अपलोड होनी स्टार्ट हो जाएगी। जैसे ही आपकी फाइल यहाँ पर अपलोड हो जाए, उसके बाद आपको सेटिंग्स के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको मेन इसको चूज़ कर लेना है। डिफ़ॉल्ट ब्रांच में आपको यहाँ पर मेन इसको चूज़ कर लेना है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने नेम चूज़ कर लिया, सॉरी पहले पेजेस के ऊपर आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको मेन इसको चूज़ कर लेना है, देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपका पेज सेव हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर पाँच से लेकर दस सेकंड तक का वेट करना है। तो पहले मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ एक बार। पाँच से लेकर दस सेकंड तक का आपको यहाँ पर वेट करना है और आपकी जो ऐप होगी, जो आपकी वेबसाइट होगी, यहाँ पर डिप्लॉय हो जाएगी, यहाँ पर होस्ट हो जाएगी। यहाँ पर आपको आपकी वेबसाइट का एड्रेस दिखाई दे जाएगा, मीन्स आपकी वेबसाइट यहाँ पर होस्ट हो जाएगी, ठीक है। तो पाँच से लेकर दस सेकंड का वेट करते हैं एंड यहाँ पर मुझे मेरा लिंक मिल जाएगा, जो बेसिकली यहाँ पर क्या हो चुका है, होस्ट हो चुका है। तो वेट करते हैं पाँच से लेकर दस सेकंड तक, तो यहाँ पर आपको आपका लिंक दिखाई दे जाएगा।
एंड उसके बाद हम क्या करेंगे, उसको ऐप के रूप में चेंज करेंगे ताकि आपको पता लग जाए कि आप अपने जो भी आपने यहाँ पर अपना गेम क्रिएट किया है उसको ऐप में कैसे बदल सकते हैं। तो यहाँ पर मेरा लिंक मिल चुका है, मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो इस प्रकार से यहाँ पर क्या हो चुका है, मेरा गेम यहाँ पर इस तरीके से होस्ट हो चुका है और क्रिएट हो चुका है। ठीक है, तो इस प्रकार से मैंने यहाँ पर क्या कर लिया है, क्रिएट कर लिया। अब इसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लूँगा। जो मैंने यहाँ पर अपना गेम होस्ट किया है ना, इसके लिंक को कॉपी कर लूँगा। उसके बाद आपको इस वेबसाइट के ऊपर आना है जिसका नाम है वेब इनटू ऐप। इसके ऊपर आपको आ जाना है, मेकर इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर अपने जो आपने यहाँ पर अपना लिंक क्रिएट किया था ना, उसको आपको कॉपी एंड पेस्ट करना है। ऐप का नेम रख देना है, जैसे मैं लिख देता हूँ रेसिंग कार, इस प्रकार से इसका मैं यहाँ पर नेम रख देता हूँ। देन नेक्स्ट इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपको कैनवा के माध्यम से अपने गेम के लिए आइकन क्रिएट करना है, जिसको यहाँ पर सेट कर देना है। देन मेक ऐप इसके ऊपर क्लिक कर देना है और आपकी ऐप यहाँ पर बननी स्टार्ट हो जाएगी। आपको यहाँ पर आपकी ऐप का एपीके लिंक मिल जाएगा जिसको आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं और आप अपने जिसको भी आप यहाँ पर शेयर करना चाहते हैं आप उसको शेयर कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर अपनी ऐप भी क्रिएट कर सकते हैं। नहीं तो आपको मैंने यहाँ पर एक दूसरा तरीका बताया है जिसके अंदर हम यहाँ पर क्या करते हैं, होप वेब का यूज़ करते हैं और उसके माध्यम से भी हम अपने जो भी आपने यहाँ पर गेम क्रिएट किया है उसको आप ऐप में चेंज कर सकते हैं। इसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है जो आपको हमारी क्रिएट एन ऐप इस वाली प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएगी। तो मेक श्योर आप उस वीडियो को देख लें और मोबाइल के माध्यम से भी आप अपने जो भी आपने कोड्स क्रिएट किए हैं उसको आप ऐप में चेंज कर सकते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर मैंने क्या कर लिया है, यहाँ पर मैंने अपना कैटेगरी चूज़ कर लेता हूँ पहले मैं इसको यहाँ पर, ओके ठीक है ना, इसमें लिखता हूँ रेसिंग गेम, थोड़ा मैं कंप्लीट कर देता हूँ। इस प्रकार से हम यहाँ पर क्या कर लेंगे, अपना ऐप बना लेंगे, ठीक है ना, ओके ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या हो चुका है, मेरा कंप्लीट यहाँ पर रेडी हो चुका है। अब आपको यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन नजर आ रहा होगा, इसके माध्यम से आप यहाँ पर अपनी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर अपनी ऐप बना ली। अब आपको इसको Monetize कैसे करना है, तो जैसे कि मैं आपको अपनी प्रीवियस वीडियोस में बता चुका हूँ, Monetize करने के लिए आप यहाँ पर Google AdMob या यूनिटी एड्स का यूज़ कर सकते हैं। सिंपली Google AdMob के ऊपर आना है, यहाँ पर आपको अपनी ऐप को ऐड करना है, उसके लिए ऐड यूनिट क्रिएट कर लेना है। अगेन आपको जाना है किसके ऊपर, गूगल ए आई स्टूडियो के ऊपर, एंड यहाँ पर आपको कमांड दे देना है कि आपको अपनी कोड्स के अंदर Google AdMob के कोड को ऐड करना है, तो उसको आप ऐड कर दो। ये ऑटोमेटिकली आपके कोड्स को आपके कोड्स के अंदर ऐड कर देगा और ऑटोमेटिकली आपका जो भी आपने पर गेम क्रिएट होगा उसके ऊपर एड्स दिखने स्टार्ट हो जाएंगे एंड वहाँ से आप रेवेन्यू जनरेट कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपनी एड्स वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। कैसे आपको अपना एक three D racing game create करना है उसका पूरा प्रोसेस आपको समझ में आएगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के ऊपर कम से कम हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का औसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।